हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, SD Yadav book को शुरू से लेकर लास्ट तक सॉल्व करने का सिलसिला लगातार जारी है और इसी क्रम में आज की ये जो क्लास है टाइप थर्टीन, इकाई का अंक ज्ञात करना, इकाई का अंक निकालना इस क्लास में आप लोग सीखेंगे और ये क्लास आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्यों? क्योंकि जब भी मैं आपसे बोलता हूँ कि ऑप्शन से आप प्रश्न को सॉल्व कर पाएंगे तो ऑप्शन से सॉल्व करने का एक तरीका ये भी होता है कि आप इकाई का अंक निकालें फटाफट, क्योंकि जब बड़ा-बड़ा कैलकुलेशन होता है तो उसमें इकाई का अंक आप आसानी से निकाल सकते हैं, जो कि अभी आप देखेंगे और सीखेंगे, है ना। तो जब आप इकाई का अंक निकाल लेते हैं, ऑप्शन में देखते हैं, ऑप्शन में एक ही आंसर ऐसा मैच होता है जिसका इकाई का अंक वही है जो आपका उत्तर आ रहा है, तो आप उस प्रश्न को दो से तीन सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं। इसलिए आज की ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। ठीक है, और अगर आप SSC GD की तैयारी कर रहे हैं या फिर दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए SD Yadav book को सॉल्व करना और इसके साथ साथ SSC GD के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं मैथ्स के, जो अभी हाल ही में आपकी परीक्षा हुई थी दो हज़ार इक्कीस में, वहाँ पर दो हज़ार इक्कीस के जो गणित में प्रश्न आए थे उनका शिफ्ट वाइज हम लोग यहाँ पर Solution कर रहे हैं। ठीक है, तो आप इससे भी जुड़ सकते हैं और डेली शाम को सात बजे आपको ये क्लास मिलेगी जिनमें गणित के सभी प्रश्नों को सॉल्व किया जाएगा शिफ्ट वाइज। तो डेली आपको पच्चीस प्रश्नों की एक क्लास मिलेगी। ठीक है, क्योंकि एक शिफ्ट में पच्चीस प्रश्न आपके रहेंगे तो शिफ्ट वाइज यहाँ पर चलेंगे, एक एक शिफ्ट को क्लियर करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ से भी आपकी बेहतर तैयारी हो जाएगी और आप टॉपिक वाइज या टाइप वाइज आप पढ़ ही रहे हैं SD Yadav से, तो आपकी एक बेहतर तैयारी हो जाएगी मैथ्स के लिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज के टाइप पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर प्रश्न देखिए दिया गया है कि संख्याओं के गुणनफलों में इकाई का अंक ज्ञात कीजिए। यहाँ पर कुछ संख्याएं दी गई हैं, यहाँ पर संख्याओं का गुणा किया गया है, जैसे सात सौ छप्पन, नौ सौ अड़तीस, आठ सौ बहत्तर। अब हमें इन संख्याओं का गुणा करना है और इकाई का अंक निकालना है। तो देखिए दोस्तों, जब भी हमें इस तरह की संख्याएं दी जाएं और गुणा दिया हो और इनमें इकाई का अंक निकालना हो तो हमें क्या करना है कि बस इनके इकाई के अंक को गुणा करा देना है। जैसे यहाँ पर हम केवल सात सौ छप्पन में इकाई का अंक कौन सा है, छः, नौ सौ अड़तीस में इकाई का अंक कौन सा है, आठ, और आठ सौ बहत्तर में इकाई का अंक क्या है, दो। बस हम इनका गुणा करा देंगे। तो जब हम इनका गुणा कराएंगे तो आठ छंग अड़तालीस होगा, ये कितना होगा? अड़तालीस, और गुणे में कितना है? दो। फिर देखिए इकाई का अंक कितना आ गया? आठ आ गया है। और अब आठ और दो का गुणा करा देंगे तो आठ दूनी सोलह, और सोलह में इकाई का अंक क्या होगा? छः होगा। बस यही छः हमारा इसमें आंसर हो जाएगा, क्योंकि हमसे क्या पूछा जा रहा है कि इकाई का अंक ज्ञात कीजिए, तो जो इकाई का अंक होगा हमें बस उस आंसर को बताना है। तो आप समझ गए होंगे कि किस तरह से आपको इकाई का अंक निकालना है। अब जैसे यहाँ पर देखिए प्रश्न नंबर दो दिया गया है नौ सौ अड़तीस, आठ सौ पैंतालीस, तीन सौ चौरासी, दो सौ बारह। आप इनके इकाई के अंक को लिखेंगे आठ गुणित पाँच गुणित चार गुणित दो। अब देखिए जब आपको एक पाँच मिल जाए और पाँच के साथ कोई भी सम संख्या आपको मिल जाए, कहीं पर भी आपको पाँच के साथ सम संख्या गुणा में मिल जाए, इसका मतलब इसका इकाई का अंक क्या होगा? सीधे सीधे आप लिख सकते हैं इकाई का अंक जीरो होगा। क्यों? देखिए पाँच अट्ठे चालीस करेंगे तब भी चालीस आ जाएगा और जीरो। जब एक बार जीरो आ गया तो अब इसे किसी भी संख्या से गुणा करें, हमेशा इकाई के अंक में क्या रहेगा? जीरो ही रहेगा। चाहे आप पाँच चौको बीस करें तब भी जीरो आएगा, पाँच दूनी दस करें तब भी जीरो ही आएगा। तो आपका अगर पाँच के साथ, ध्यान रखिएगा, अगर पाँच के साथ गुणे में सम संख्या है तो इकाई का अंक जीरो आएगा, ठीक है, ये इकाई का अंक आएगा। और अगर पाँच के साथ गुणा में विषम संख्याएं हैं, सम संख्या कहीं पर भी नहीं है, तो जो इकाई का अंक होगा वो पाँच ही रहेगा, ठीक है, ये पाँच ही इकाई का अंक रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। आगे देखते हैं, आगे प्रश्न दिए गए हैं। देखिए छः सौ इकतीस, दो सौ नवासी, आठ सौ इकहत्तर, चार सौ उनतीस, सात सौ छियानवे। इकाई के अंक को लिख लेंगे एक गुणित नौ गुणित एक गुणित नौ गुणित छः, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक से नौ का गुणा करेंगे नौ ही आएगा, नौ एक कम नौ, नौ नौ इक्यासी। अब देखिए इक्यासी आया और इक्यासी में इकाई का अंक क्या है? एक है। तो अब बस आपको इक्यासी का जब छः से गुणा करेंगे तो आपको एक और छः का गुणा कर देना है, तो इकाई का अंक यहाँ से कितना आ जाएगा? छः आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह से इस प्रश्न को देखिए, यहाँ पर लिखेंगे तीन गुणित एक गुणित दो गुणित दो गुणित छः गुणित चार, तीन एक दो दो छः चार, गुणा करा देंगे, तीन एक कम तीन, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह। अब चाहे तो बारह और छः का गुणा कराएं या फिर बारह में देख लें कि इकाई का अंक क्या है। जैसे ही यहाँ पे बारह आया तो बारह में इकाई का अंक क्या है? दो है, तो दो से छः का गुणा, फिर छः दूनी फिर से बारह आया, और जब फिर से बारह आया तो अब फिर बारह गुणित चार बचा है, तो बारह और चार का गुणा यानी दो और चार का गुणा करेंगे तो चार दूनी आठ आ जाएगा। इकाई का अंक क्या आ जाएगा? आठ आ जाएगा। यहाँ पे देखते हैं आठ और पाँच, देखिए पाँच के साथ कोई भी एक सम संख्या हम ले लेते हैं, पाँच के साथ हमें एक भी सम संख्या अगर मिल जाए तो इकाई का अंक क्या होगा, शून्य होगा, हमें गुणा करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। देखिए 545 है और गुणे में क्या है आठ, तो आठ पंचे चालीस, इकाई के अंक में जीरो आ जाएगा। आगे अब कुछ भी किसी भी संख्या से सम हो या विषम गुणा किया जाए तो हमेशा इकाई के अंक में क्या रहेगा, जीरो ही रहेगा, ठीक है। अब इस प्रश्न को देखिए, यहाँ पे कितना है, तीन जीरो जीरो। अब जब हमारे पास कोई भी एक संख्या ऐसी है जिसके इकाई के अंक में जीरो है, हम उसे किसी भी संख्या से गुणा कर दें तो इकाई के अंक में हमेशा क्या रहेगा, जीरो ही रहेगा, ठीक है। इसे भी हमें सॉल्व करने की या लिखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। चलिए अब आगे समझ लेते हैं। आ, जब हम घातांकीय संख्याओं में इकाई का अंक ज्ञात करते हैं तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, घातांकीय संख्याओं में इकाई का अंक कैसे निकालना होगा, ठीक है, क्योंकि बड़ी-बड़ी घातें आएंगी, अभी आगे आपको प्रश्न में दिखेंगे, लेकिन हमें कैसे समझना है, आइए थोड़ी सी यहाँ पर चीज़ें देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे जीरो लिखा हुआ है तो हम जीरो की घात को कुछ भी लिख दें, जीरो की पावर एन है और एन चाहे जो संख्या हो, एक से लेकर के इन्फिनाइट तक कुछ भी हो जाए, तो यहाँ पे इसकी जो इकाई के अंक में संख्या होगी वो क्या रहेगा, जीरो ही रहेगा। एन बराबर जो है वह चाहे सम संख्या हो या विषम संख्या हो, ठीक है। जीरो की पावर अगर आपको एन मिल जाए, एन चाहे सम संख्या हो चाहे विषम संख्या हो, एक से लेकर के इन्फिनाइट तक कोई भी संख्या हो, हमेशा इकाई का अंक क्या रहेगा, जीरो ही रहेगा। अब जीरो का मतलब क्या है, तो जीरो का मतलब ये है कि जैसे आपको दस की घात मिल जाए, आपको दस की घात कुछ भी मिल जाए, यहाँ पे दस की पावर एन मिल जाए, इकाई का अंक क्या होगा, जीरो होगा। आपको यहाँ पर चार सौ पचास की घात मिल जाए कुछ भी, चार सौ पचास की घात मान लीजिए आपको पाँच सौ मिल जाए और इकाई का अंक पूछा जाए तो आप क्या बताएंगे, जीरो ही होगा, ठीक है। इसी तरह से एक है, अगर किसी संख्या के इकाई के अंक में एक आ जाता है तो उसकी पावर कुछ भी हो जाए, इकाई का अंक हमेशा एक ही रहेगा, ठीक है। इकाई का अंक हमेशा कितना रहेगा, एक ही रहेगा। इसी तरह से एक संख्या ये है पाँच, पाँच की घात हम कुछ भी कर दें, इकाई का अंक हमेशा कितना रहेगा, पाँच ही रहेगा। आप चाहें तो देख भी सकते हैं, एक की घात हम एक करें या दो करें या तीन करें, एक ही रहेगा। और पाँच की घात एक करेंगे तो पाँच एक कम पाँच, पाँच ही रहेगा। पाँच की घात दो करें तो पाँच पंचे पच्चीस, फिर भी इकाई के अंक में पाँच आएगा। अगर पाँच की घात तीन करें तो पाँच पंचे पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, तब भी इकाई के अंक में पाँच ही आएगा। और इसी तरह से एक संख्या छः भी है, छः की घात हम कुछ भी करें, इकाई का अंक हमेशा छः ही आएगा। अब छः का मतलब क्या है कि किसी भी संख्या के इकाई के अंक में अगर छः हो, जैसे यहाँ पे सोलह की घात दो सौ बहत्तर लिखी हो, तो आप इकाई का अंक बताना होगा तो क्या बताएंगे, इकाई का अंक क्या होगा इसमें, इकाई का अंक छः ही हो जाएगा, ठीक है ना। ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। कौन कौन सी संख्या है, जीरो, एक, पाँच और छः। अब आगे बढ़ते हैं, अभी कुछ और संख्याएं बची हुई हैं। जैसे एक संख्या है चार, तो चार में देखिए क्या होता है, अगर हम चार की घात को विषम संख्या रखते हैं, चार की घात विषम होती है तो जो इकाई का अंक आता है वो चार रहता है। जबकि अगर चार की घात सम संख्या हो तो चार की जगह पर जो इकाई का अंक है वो कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। इसे आप इस तरह से समझ सकते हैं कि विषम संख्या एक विषम संख्या होती है, अगर चार की घात एक है तो यहाँ पर वैल्यू कितनी आएगी, चार आएगी। चार की घात दो है तो चार चौको सोलह, और सोलह में जो इकाई का अंक होता है वो कितना होता है, छः होता है। इसी तरह से अगर चार की घात तीन है तो चार चौको सोलह और सोलह चौको चौंसठ, चौंसठ में फिर से इकाई का अंक चार हो जाएगा। और इसी तरह से क्रम चलता रहेगा। अगर विषम संख्या है तो इकाई का अंक चार, अगर सम संख्या है तो इकाई का अंक छः। इसी तरह से नौ है, और नौ की अगर विषम संख्या, नौ की घात अगर विषम संख्या है तो जो इकाई का अंक होगा वो नौ होगा। अगर नौ की घात सम संख्या है तो जो इकाई का अंक होगा वो एक होगा। आप इसे इस तरह से समझ सकते हैं कि नौ की घात एक तो नौ आएगा, अगर नौ की घात दो तो इक्यासी आएगा, और इक्यासी, इक्यासी में इकाई का अंक क्या है, एक है, ठीक है। अगर नौ की घात तीन होगा तो इक्यासी गुणित नौ हो जाएगा, और फिर से कितना आ जाएगा, विषम संख्या अगर है तो फिर से इकाई के अंक में नौ ही आ जाएगा। तो देखिए कौन कौन सी संख्याएं हो चुकी हैं यहाँ पे, जीरो, एक, पाँच, छः, चार और नौ। अभी कुछ संख्याएं और शेष बची हैं, इनके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं, फिर आगे प्रश्नों को सॉल्व करते हैं, ठीक है। अगर आपको ये चीज़ें पता है पहले से तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, या फिर आप स्पीड बढ़ा करके वीडियो को वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे दो है तो दो की जो साइक्लिसिटी होती है वो चार होती है। दो की घात एक अगर लिखा होगा तो यहाँ पर इकाई के अंक में एक आएगा। अगर दो की घात दो लिखा होगा तो इकाई के अंक में चार आएगा। दो की घात तीन होगा तो इकाई के अंक में आठ आएगा। अगर दो की घात यहाँ पे चार हो जाता है तो इकाई के अंक में छः आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि दो की घात चार का मान क्या होता है, सोलह होता है, और इकाई के अंक में क्या आता है, छः आ जाता है। हम यहाँ पर जो लिख रहे हैं ये इकाई के अंक हैं, ठीक है, इकाई का अंक। इसी तरह से अगर यहाँ पे तीन की घात एक होती है तो वैल्यू तीन रहती है, तीन की घात दो आती है तो नौ, और तीन की घात तीन आती है तो सात, तीन की घात चार आती है तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक आ जाएगी। इकाई के अंक में क्या मान आएगा ये मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। अगर सात की घात एक रहती है तो इकाई के अंक में सात आएगा, सात की घात दो रहती है तो इकाई के अंक में नौ आएगा, सात की घात तीन रहती है तो इकाई के अंक में तीन आएगा, और अगर सात की घात चार रहती है तो इकाई के अंक में एक आ जाएगा, ठीक है। अगर आठ की घात एक रहती है तो आठ, आठ की घात दो रहती है तो चार, और आठ की घात तीन रहती है तो दो, आठ की घात चार रहती है तो छः। देखिए आपको ये याद नहीं करना है कि घात एक में क्या होगा, दो में क्या होगा, तीन में क्या होगा। जब भी आपको इस तरह की कोई भी संख्या मिल जाए, मान लीजिए आपको सात की घात कुछ मिल जाए, आपको सात की घात चार मिल जाए, तो आप सात की घात चार को निकाल लीजिए। सात की घात चार निकालने में क्या है, देखिए सात सत्ती उनचास, सात की घात चार आप किस तरह से निकाल सकते हैं। सात की घात अगर चार लिखी हुई है तो इसे आप क्या लिखेंगे, सात गुणे सात गुणे सात गुणे सात, सात और सात का गुणा कितना आएगा, सात सत्ती उनचास, इकाई का अंक क्या होगा, नौ होगा। फिर सात सत्ती उनचास इकाई का अंक क्या होगा, नौ होगा, और नौ और नौ का गुणा नौ नौ इक्यासी, यानी इकाई का अंक एक हो जाएगा। बस इस तरह से आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत कठिन नहीं है और ना ही आपको ये याद करना है, याद नहीं रखना है, बस आपको समझ लेना है। अब देखिए जैसे ही हम यहाँ पर दो की घात पाँच करेंगे, फिर से हमारा जो इकाई का अंक है वो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। यानी दो की घात पाँच करने पर अब हम फिर से स्टार्टिंग से इसी तरह से दो, आगे अगर छः करेंगे तो चार आ जाएगा, सात करेंगे तो आठ आ जाएगा, और इसी तरह से तीन में, सात में और आठ में भी फिर से यहाँ से शुरू हो जाएगा। इसकी क्योंकि साइक्लिसिटी जो है वो चार है, इसके बाद से फिर से ये रिपीटेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो ऐसी कंडीशन में हमें करना क्या है, जब भी हमें इकाई के अंक में दो मिल जाए, तीन मिल जाए, सात मिल जाए या आठ मिल जाए और उसकी घात लगी हुई हो, तो हम क्या करते हैं, देखिए यहाँ पर मैंने लिखा है कि दो तीन सात आठ की घात को चार से भाग देंगे। जितनी भी घात लगी हुई है, जैसे मान लीजिए घात पाँच है तो इसे क्या किया जाएगा, चार से भाग दिया जाएगा, और जो शेषफल बचेगा, अब अगर दो की घात पाँच लिखी हुई है, चार से पाँच को भाग दिया जाएगा तो शेषफल एक बचेगा, है ना। तो संख्या की घात मानेंगे, शेषफल को ही संख्या की घात मानेंगे। शेषफल क्या बचा, एक। अगर पाँच को चार से भाग देंगे शेषफल एक बचेगा, तो दो की घात क्या माना जाएगा, एक माना जाएगा। और जब दो की घात एक मानेंगे तो इकाई के अंक में क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा, और यहाँ पर भी क्या था, दो ही था, यानी वैल्यू यहाँ पर बराबर हो जाएगी, समान आ जाएगी। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना है कि यदि हमारा शेष जीरो हो, यदि शेषफल जीरो प्राप्त हो तो घात चार मानी जाएगी। क्यों? क्योंकि अगर दो की घात चार है, दो की घात चार है, इसे चार से भाग किया जाए तो शेषफल तो जीरो बचेगा, लेकिन यहाँ पर इकाई के अंक में क्या आ जाएगा, छः आ जाएगा। अगर दो की घात आठ है, चार से भाग करेंगे तो शेषफल जीरो बचेगा, लेकिन तब हमें क्या करना है कि दो की घात जैसे ही जीरो आ जाए शेषफल, तो हमें दो की या जो भी यहाँ पे संख्या है, दो या तीन, सात या आठ, कोई भी संख्या हो, इसकी घात अगर शेषफल जीरो आ जाए तो हमें क्या करना है, घात चार मान करके आगे प्रश्न को सॉल्व कर लेना है, ठीक है।
चलिए अब प्रश्नों की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि प्रश्न कैसे दिए गए हैं इस चैप्टर में। पहला प्रश्न देखेंगे तो 1570 की घात 67 यानी सड़सठ है, लेकिन यहाँ पे इकाई के अंक में क्या देखेंगे, जीरो लिखा हुआ है। दोस्तों अभी मैंने आपको क्या बताया, स्टार्टिंग में सबसे पहली जो स्लाइड थी उसमें क्या बताया कि अगर जीरो है इकाई के अंक में तो हम उसकी घात कितनी भी कर लें, हमारा जो इकाई का अंक आएगा वो कितना आएगा, जीरो आएगा। तो बस यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। और हम यहाँ पर क्या निकाल रहे हैं, इकाई के अंक निकाल रहे हैं, ठीक है। अब आप ये मत समझ लीजिएगा कि 1570 की घात सड़सठ बराबर जीरो कैसे हो जाएगा, है ना, क्योंकि ये केवल इकाई का अंक है जो हमसे प्रश्न में पूछा जा रहा है, ठीक है। अगर हम यहाँ पर सात सौ इक्यासी की घात 80 कर दें तो इकाई के अंक में क्या देखेंगे, एक लिखा हुआ है और हम एक की घात कुछ भी लगा दें हमारी जो वैल्यू है वो एक ही रहेगी। इसका मतलब इकाई के अंक में क्या आएगा मेरे दोस्त, एक ही आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह से ये पाँच है, इकाई के अंक में पाँच है, पाँच की घात हम कितनी भी कर दें, पाँच की घात चाहे जितनी बढ़ा दी जाए या कम कर दी जाए, हमेशा इकाई के अंक में क्या आएगा, पाँच ही आएगा। और इसी तरह से यहाँ पर 1246 में इकाई के अंक पर छः दिया गया है, इसकी घात हम कुछ भी कर दें इकाई के अंक में क्या आएगा, छः ही आएगा। तो देखिए यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना था इन प्रश्नों में, बस जो इकाई का अंक था क्योंकि वही रहेगा, वो बदलेगा ही नहीं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आगे किस तरह से प्रश्न दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच में बोला जा रहा है नौ सौ बावन की घात सड़सठ। अब घात सड़सठ है और दो यहाँ पर इकाई के अंक में है, तो सबसे पहले हम इकाई का अंक लिखेंगे दो और सड़सठ को चार से भाग देंगे और चार से भाग देने पर जो हमारा शेषफल बचेगा वो हम दो की घात में लिख देंगे, ठीक है। अब जब सड़सठ को चार से भाग देंगे तो चार एक कम चार और चार छंग चौबीस, शेषफल कितना बचेगा, तीन बचेगा। तो दो की घात तीन लिख देंगे और दो की घात तीन में हमारा क्या आ जाएगा, आठ आ जाएगा। इसका मतलब इसका जो इकाई का अंक होगा वो क्या होगा मेरे दोस्त, आठ आ जाएगा, ठीक है। और अब आगे देखते हैं इसी तरह से ये संख्या क्या लिखी हुई है, तीन लिखी हुई है। अब हमें इस घात को चार से भाग देना है और शेषफल निकालना है। एक चीज और ध्यान रखिए कि अगर हमें किसी भी संख्या को चार से भाग करना हो और उसमें शेषफल प्राप्त करना हो या ये देखना हो कि संख्या चार से विभाजित है या नहीं, तो विभाज्यता का नियम इसके पहले वीडियो में पढ़ाया जा चुका है, ठीक है। ये विभाज्यता का नियम आपको ये टॉपिक क्लियर कराया जा चुका है, जिसमें क्या बताया गया था कि संख्या के लास्ट के दो अंकों को हम चार से विभाजित करके देख लेते हैं। संख्या अगर चार से विभाजित हो रही है तो समझ लीजिए पूरी पूरी चार से विभाजित हो जाएगी। तो अंतिम दो अंकों को ही हमें चार से विभाजित करना है और देखना है कि शेषफल कितना बचेगा। लास्ट में यहाँ पे दस लिखा हुआ है, चार से भाग करेंगे, चार दूनी आठ, शेषफल कितना बचेगा, दो बच जाएगा। और यहाँ पर हमारा इकाई का अंक कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, नौ आ जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं प्रश्न। यहाँ पे इकाई के अंक में क्या लिखा हुआ है, सात लिखा हुआ है। हमें केवल इकाई के अंक से मतलब है, सात लिखा हुआ है, चार से भाग करेंगे, चार अट्ठे बत्तीस। तो यहाँ पे पूरी तरह से देखिए ये संख्या चार से विभाजित है, इसका मतलब सात की घात हमें क्या लिखना है, चार लिखना है। और जब सात की घात चार करेंगे तो शेषफल कितना, वो सॉरी इकाई का अंक कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। क्यों? क्योंकि अभी मैंने आपको बताया था कि जब भी सात की घात चार हो तो आप क्या कर सकते हैं, सात गुणे सात गुणे सात गुणे सात, सात सती उनचास, नौ आ जाएगा इकाई का अंक, सात सती उनचास नौ आ जाएगा और नौ और नौ का गुणा करेंगे तो नौ नौ इक्यासी, यानी इकाई का अंक क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। अब यहाँ पे संख्या लिखी हुई है इकाई के अंक में चार और चार की घात कितनी है, इक्यासी। देखिए आप ये जो चार से भाग करने वाला मेथड है इसे आप किसी भी संख्या में अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी संख्या में आप चार से भाग करके देख सकते हैं और जो शेषफल आएगा वही उसकी घात लगा दीजिए, आपका आंसर मिल जाएगा। लेकिन जब हमें टाइम को बचाना होता है, समय बचाना होता है, तो हम क्या करते हैं, देखते हैं कि क्या इससे भी कुछ आसान तरीका है हमारे पास, मतलब हमें चार से भाग भी ना करना पड़े। तो जब हमें यहाँ पर इकाई के अंक में चार मिल जाता है तो हमने क्या सीखा कि अगर चार की घात विषम संख्या है तो इकाई के अंक में क्या आ जाएगा, चार ही आ जाएगा। जब भी चार की घात विषम संख्या मिले तो आप चार की घात एक मान लीजिए, क्योंकि एक एक विषम संख्या है। नौ की घात आपको विषम संख्या मिले तो आप नौ की घात एक मान लीजिए, बस आपको आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ पे आंसर कितना आ गया, चार आ गया, इसमें कितना आया था, एक आया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। यहाँ पे देखिए इकाई के अंक में चार है और जो घात दी गई है ये कैसी संख्या है, सम संख्या है। और अगर चार की घात सम संख्या हो तो इकाई के अंक में क्या आ जाएगा, छः आ जाएगा। ठीक है ना दोस्त, नौ है और नौ की घात क्या लिखी हुई है, विषम संख्या लिखी हुई है, यानी नवासी लिखी हुई है। अगर नौ की घात विषम संख्या है तो इकाई का अंक क्या होगा, नौ होगा मेरे प्यारे दोस्त। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखिए नौ की घात क्या लिखा गया है, सम संख्या, नौ की घात सम संख्या है और जब नौ की घात सम संख्या हो तो इकाई के अंक में क्या आ जाएगा, नौ आ जाएगा। यहाँ से आपको समझ में आ रही होंगी चीज़ें कि आप इन प्रश्नों को कैसे एक एक सेकंड में इसे सॉल्व कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। यहाँ पे देखिए तीन की घात सत्तावन लिखा हुआ है, सत्तावन को हम चार से विभाजित करेंगे, ठीक है। तो चार एकम चार, चार चौको सोलह, बचेगा कितना शेषफल एक, तो तीन की घात कितना कर लेंगे, एक कर लेंगे। देखिए इसे किस तरह से लिखना है एक बार समझ लीजिए और फिर आपको हमेशा ध्यान रहेगा। आपको यहाँ पे लिख लेना है तीन की घात एक गुणे। अच्छा, आप एक चीज़ यहाँ पे और देख सकते हैं कि यहाँ पे पाँच आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब जब पाँच की घात आपको कुछ भी हो तो इकाई के अंक में हमेशा क्या आएगा, पाँच आएगा, पाँच आएगा। और यहाँ पे चार है तो चार की घात कुछ भी हो हमेशा एक सम संख्या ही आएगा। अगर चार की घात विषम है तो चार आएगा, चार की घात सम है तो छः आएगा। तो अगर विषम हो या सम हो घात, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे एक सम संख्या हमें मिल जाएगा और यहाँ पे हमें पाँच मिल जाएगा। और मैंने आपको क्या बताया, जब भी पाँच का गुणा किसी भी सम संख्या से हो जाए तो इकाई के अंक में क्या आ जाता है, जीरो आ जाता है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। अगर हम इस तरह के छोटे-छोटी चीज़ें सीख लेंगे और इस तरह का अप्रोच परीक्षा में अप्लाई करेंगे तो हमारा कितना समय बचेगा कि हमें यहाँ पर इनकी घातें भी चार से भाग नहीं करना पड़ेगा, ना ही हमें देखना पड़ेगा कि इसमें कितना इकाई का अंक होगा, इसमें कितना इकाई का अंक होगा। हम सीधे पाँच और चार की हेल्प से इसे सॉल्व कर पाएंगे और यहाँ पर जीरो हमारा इकाई का अंक आ जाएगा, ठीक है। तो कोशिश हमें यही करनी चाहिए कि हमें कितने कम समय में किसी प्रश्न को सॉल्व करना आ जाए। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। पाँच है, पाँच के साथ ये सात है, नौ है और ये इक्यासी है, यानी एक है। तो यहाँ पे इकाई का अंक विषम आएगा, यहाँ पे भी विषम, यहाँ पे भी विषम, यहाँ पे भी विषम संख्याएं हैं। और अगर पाँच के साथ विषम संख्याओं का गुणा है दोस्त, तो इकाई का अंक जो होगा वो कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे इकाई का अंक पाँच आएगा और पाँच के साथ विषम संख्याओं का गुणा हो रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ से भी आप समझ गए कि पाँच के साथ अगर सम संख्या का गुणा है तो जीरो, पाँच के साथ विषम संख्या का गुणा है तो पाँच। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं। यहाँ पे सात की घात अट्ठाईस है, तो सात की घात क्या ले लेंगे, चार ले लेंगे। क्यों? क्योंकि घात अगर पूरी तरह से चार से विभाजित है तो हमें घात चार ले लेनी है। इसी तरह से यहाँ पे तीन है और तीन की घात अड़तालीस है, ये भी चार से पूरी तरह से विभाजित है तो तीन की घात भी चार ले लेंगे। सात की घात चार में इकाई का अंक एक होगा, तीन की घात चार में इकाई का अंक एक होगा और दोनों का गुणा करेंगे तो इकाई का अंक एक हो जाएगा। यहाँ से हमारा ये प्रश्न सॉल्व हो जाता है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं फटाफट से और देखते हैं यहाँ पे कितना है, दो की घात अस्सी, तो ये कितना हो जाएगा, दो की घात चार गुणित आठ की घात साठ है तो आठ की घात चार और ये गुणित सोलह यहाँ पे लिखा हुआ है, तो सोलह का चाहे तो हम केवल इकाई का अंक ही ले लेते, है ना। दो की घात चार करेंगे तो इकाई के अंक में क्या आएगा, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, यानी इकाई के अंक में कितना आएगा, छः आएगा। और जब आठ की घात हम चार करते हैं तब भी इकाई के अंक में कितना आ जाता है, छः आ जाता है। इसे किस तरह से देखेंगे, आठ गुणित आठ गुणित आठ गुणित आठ कर लेंगे और आठ और आठ का गुणा चौंसठ यानी इकाई के अंक में चार, आठ और आठ का गुणा चौंसठ यानी इकाई के अंक में चार, और चार और चार का गुणा सोलह यानी इकाई के अंक में छः आ जाएगा। तो यहाँ से भी हमें कितना प्राप्त होगा, छः, और यहाँ पर भी कितना है, छः, और छः को हम कितने भी बार गुणा कर लें हमारा इकाई का अंक क्या आएगा, हमेशा छः ही आएगा। ठीक है, यहाँ से देखते हैं तीन की घात छत्तीस लिखा हुआ है तो तीन की घात कितना कर लेंगे, चार कर लेंगे, माइनस दो की घात कितना कर लेंगे, चार कर लेंगे। तीन की घात चार करेंगे तो कितना आ जाएगा, इक्यासी आ जाएगा, और दो की घात चार करेंगे तो कितना आ जाएगा, सोलह आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे इकाई का अंक कितना है, एक, और यहाँ पर कितना है, छः, तो एक माइनस छः इस तरह से होगा। लेकिन अब एक बात ध्यान रखें प्यारे दोस्त, यहाँ पर जो संख्या है वो बड़ी है, इक्यासी है, और यहाँ पर जो संख्या है वो छोटी है, सोलह है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, या तो अब हम इक्यासी में से सोलह को घटाएं, या फिर हम ये करें कि एक में छः को घटाने की बजाय यहाँ पर आठ से एक उधार लेंगे ना, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, एक की जगह पर ग्यारह हो जाएगा। तो जब भी हमें इस तरह से छोटी संख्या इधर मिल जाए और इसमें कुछ बड़ी संख्या घटानी हो तो हम क्या करेंगे, माइनस में आंसर ना ला करके इधर हम दस जोड़ देंगे, इसके सामने एक लिख देंगे, ये मान लीजिए, या फिर एक में दस जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा, और ग्यारह में से छः घटाएंगे कितना बचेगा, पाँच बचेगा। यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न ये दिया गया है आठ की घात सौ, तो आठ की घात सौ को क्या लिखेंगे, आठ की घात चार लिखेंगे, प्लस सात की घात चौरासी है, इसे भी सात की घात क्या लिख लेंगे, चार, क्योंकि ये भी चार से विभाजित है और ये भी चार से विभाजित है। आठ की घात चार की वैल्यू क्या होती है, छः होती है, अभी हम लोगों ने पीछे देखा था। सात की घात चार की वैल्यू क्या होती है, एक होती है, और दोनों को प्लस करना है तो कितना होगा, सात हो जाएगा। आप चाहें तो यहाँ पर आठ की घात चार और सात की घात चार निकाल सकते हैं अपनी कॉपी और पेन में, क्योंकि मुझे उम्मीद है कि आप कॉपी और पेन लेकर के ही इस क्लास को देख रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे तीन की घात सोलह है तो क्या हो जाएगा, तीन की घात चार गुणित दो की घात कितना है, बीस, तो दो की घात चार गुणित आठ की घात बारह है तो आठ की घात चार, क्योंकि ये सारी संख्या चार से जितनी भी घातें हैं सब चार से विभाजित हैं, इसीलिए इनकी घात चार होगी। अब तीन की घात चार में इकाई का अंक एक आएगा, दो की घात चार में इकाई का अंक छः आएगा। आठ की घात चार में भी इकाई का अंक कितना आएगा, छः आएगा। और यहाँ से हमारा इकाई का अंक कितना आ जाएगा, छः, छः छः के छत्तीस और छत्तीस से कम छत्तीस, यानी इकाई का अंक क्या आ जाएगा, छः ही आ जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अंतिम दो प्रश्न देख लेते हैं। सात की घात चालीस है तो सात की घात कितना लेना है, चार लेना है, गुणे चार की घात एक विषम संख्या है, इसका मतलब यहाँ पर जो इकाई का अंक आएगा वो कितना आएगा, चार आएगा। और सात की घात चार कितना होता है, इकाई का अंक एक होता है, गुणा करना है चार से तो जो इकाई का अंक आएगा वो कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। ठीक है, चार आ जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे देखिए पाँच की घात विषम संख्या या सम संख्या कुछ भी हो, यहाँ पे हमेशा इकाई के अंक में क्या रहेगा, पाँच, और इसका जो गुणा हो रहा है वह एक सम संख्या से हो रहा है। तो अब हमें ये नहीं देखना है कि यहाँ पर वैल्यू क्या आएगी, यहाँ पर वैल्यू क्या आएगी, बस ये देखना है कि पाँच का गुणा हो रहा है एक सम संख्या के साथ, और जब पाँच का गुणा सम संख्या के साथ होगा तो इकाई का अंक जो है हमेशा क्या आएगा, जीरो ही आएगा। बस यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये थे कुछ प्रश्न इस क्लास के जो मैंने आपको समझाया। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया है तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा, और आपको अगर कुछ नहीं समझ में आ रहा है या आपको कोई भी कोई भी बात आपको आ, हमसे करनी है तो आप आ, कमेंट कर दीजिए, मैं आपके कमेंट ज़रूर पढ़ूंगा, और अगर आप कुछ उसमें बोलते हैं तो मैं उसे अप्लाई भी करूंगा। अगर आपको क्लास से कुछ प्रॉब्लम है, यानी क्लास में आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कुछ दिखने में प्रॉब्लम हो रही है, जो भी आपको दिक्कत हो रही हो, आवाज़ में दिक्कत हो रही है, तो आप हमसे बता सकते हैं, उसको ध्यान दिया जाएगा और उसमें सुधार किया जाएगा। ठीक है, आगे जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है वो टाइप चौदह विविध प्रश्नों पर होगा, और विविध प्रश्नों के जो प्रश्न हैं वो करने के बाद हम लोग तुरंत एक्सरसाइज पर आ जाएंगे संख्या पद्धति की। और एक्सरसाइज में ज़रूर आप लोग आइएगा और एक्सरसाइज जब भी कराएंगे तो उसे ज़रूर सॉल्व करिएगा, ज़रूर देखिएगा। क्यों? क्योंकि एक्सरसाइज में ही असली मज़ा है। जब एक्सरसाइज को करेंगे तो उन प्रश्नों को उसी तरीके से सॉल्व करेंगे जिस तरीके से हम किसी प्रश्न को परीक्षा में बैठ करके सॉल्व करते हैं। ठीक है, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और इस क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।